हलो फ्रेंज कैसे हैं आप लोग मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए एक और ने जानकारी लेकर रही हूँ कि आप लोग कैसे अपने सरीर को फिट रख सकते हैं स्वस्थरा सकते हैं उम्मीद है कि मेरी जानकारी सुनकर आप लोग फैदा जरूर उठाएं पानी सिहत का जरूर फ्याल रखींगे। दोस्तो मैं आपको आज गर्म पानी के फैदे बताने जा रहेु हूं. लोग अकTHर ये तो जानते हैं कि पानी पीने के फैदे होते हैं लेकिन गर्म पानी पीने के भी बहुत सारी फैदे हैं इसके बारे में जानकारी नहीं होती तो मैं आपको आज बताने जा रहे हूं गरम पानी पीने के फायदे पानी सरीर के लिए कितना सेहत मंध है यह तो आप लोग जानते हैं कि पानी के बिना लोग जिंदा नहीं रह सकते लेकिन आप लोगों को आज मैं बताने जा रहे हूं क कि गरम पानी पीने के भी अनेक फैदे होते हैं फ्रेंट्स गरम पानी पीने से तेजी से वजन कम होता है यदि आप लोग लगातार गरम पानी पीएंगे रोज खाली पेट सुबह एक गिलास गरम पानी में एक आधा नीबु का तुकड़ा और एक चम्मा सहग मिलाकर यदि आप लोग लगातार पीएंगे तो इससे आपको बहुत ही ज़्यादा फैदा होगा आपका वजन इतनी जल्दी कंट्रोल होगा कि आप लोग सूझ भी नहीं सकते कि आप लोगों को कितना फैदा मिलेगा गरम पानी पीने से सरीर में बनने वाले बेट कोलेस्ट्राल को गलाया जाता है जिससे आपके सरीर का बेट कोलेस्ट्राल घटेगा और आपके बोडी में मेटाबोलिजन की मात्रा बढ़ेगी जिससे आपका वजन तेजी से कंट्रोल हो जाएगा इसलिए आप लोग गर्म पानी जरूर पी और आप लोग गर्म पानी पी कर वजन कंट्रोल कर सकते हैं गर्म पानी पीने से सर्दी खासी में भी रहात मिलती है अक्सर बदलते मौसम के साथ लोग भी मार पर जाते हैं उन लोगों को ऐसे में क्या करना चाहिए कि गर्म पानी पीना चाहिए गर्म पानी पीने से उन लोगों के गले में होने वाले खराज, सरदी, खासी से उन लोगों को छुटकारा मिलेगा गर्म पानी पीने से पुरी बाड़ी की सफाई हो जाती है और पूरा सरी निरोक रहता इसलिए गर्म पानी पीना चाहिए जीन लोगों के पेट में समस्या रहती है या फिर जीन लोगों का खाना आसानी से नहीं पस्ता उन लोगों को गर्म पानी पीना चाहिए गर्म पानी पीने से पाचन सम्मंधी पहुंसी समस्या दूर हो जाती है गर्म पानी पीकर आप गवासित की समस्या से जूज रहे लोगों को अक्सर मलत्याग करते समय जाधा परिशानी होती है इसलिए गरम पानी पीना चाहिए गरम पानी पीने से उन लोगों का पेट साफ रहता है और वो लोग अनेक प्रकार की परिशानियों से छुटकारा पा सकते हैं जी लोगों के पेट में गैस बनता है या फिर जी लोगों को असीडिटी की परिशानी रहती है उन लोगों को गरम पानी पीना चाहिए गरम पानी पीने से उनके पेट में बनने वाले असीडिटी और गैस की परिशानी से निजात मिलता है इसलिए गरम पानी पीए और अपन लोग लालच में पढ़कर ज्यादा खाना खाते हैं उन लोगों के भूग को कंट्रोल करता है और उन लोगों के खाने में एक निश्चीत मात्रा में कंट्रोल करके रखता है इसलिए गरम पानी पीने से ज्यादा लगने वाले भूग को सांत किया जा सकता है और अपने सरीर म या फिर उनके गले में खरास रहता है या फिर उन लोग सर्दी खासी का सिकार हो जाते हैं साथ ये साथ बुखार की समस्या सुरू हो जाती है तो ऐसे में उन लोगों को गरम पानी पीना चाहिए गर्म पानी पीने से गले में होने वाले खरास से चुटकारादी लाया जा सकता है गर्म पानी में एक चुटकी नमक डाल कर यदि गरारा करेंगे तो आपके गले को रहत मिलेगी और आप लोगों का गला एकदम ठीक हो जाएगा गर्म पानी सरीर में ब्लड सर्कुलेशन हो सही रखता है यदि लगातार लोग गर्म पानी पीना सुरू करेंगे तो लोग कई विमारियों से बच सकते हैं और उनके सरीर में होने वाली खुन से संबंधित परिसानियों को भी बहुत हट ठीक किया जा सकता है अपने सरीर मे आने वाली अनेक प्रकार की बीमारियों को रोकी गर्म पानी पीने से मास्पेसियों में ताकत रहती है मास्पेसिया मजबूत होती है इसलिए गर्म पानी पीए ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए आप मेरे अगले वीडियो का इंतजार करें और मेरे चैनल को स्क्राइब नहीं करेंगे तो आप लोगों तक मेरा वीडियो नहीं पहुंच पाएगा और आप लोगों को कई प्रकार की अलग अलग जनकारिया नहीं मिल पाएगी इसलिए प्लेज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पूरा देखने के लिए धन्यवाद